हेलो गाइस, तो आप देख सकते हैं कि आज हमारा एयरफोर्स का रिजल्ट जो है आ चुका है। तो हम चेक करते हैं कट ऑफ मार्क्स कितना गया है, कितना नहीं गया है। तो हमें यहाँ पे जा कर के सी एस बी होम लिखना है और हमें जो कैंडिडेट लॉगिन है इसके ऊपर टैप करना है। टैप करने के बाद में हमें इसको खोल लेना, ओपन कर लेना है इसको। इसको ओपन करने के बाद में यूज़र नेम और ईमेल आईडी, इसके अंदर हमारा ईमेल आईडी डालना है, जो कि मैं डाल देता हूँ। पेस्टा जो रिज़ल्ट खुल जाएगा। तो रिज़ल्ट खुलने के बाद में आप देख सकते हो जिसका मैंने निकाला है उसका साइंस सब्जेक्ट से क्लियर हो चुका है और अदर देन साइंस से नहीं हुआ है। तो इसमें जिसका क्लियर हो चुका है उसको यहाँ पे दिखा देगा आपको, ये ग्रीन पट्टी आएगी तो उसका मतलब कि वो क्लियर है उसका। तो और आगे लिखा भी होगा कितने मार्क्स आए कितना नहीं है, आगे short listed for phase second लिखा होगा और नीचे जो रेड कलर वाला है उसमें लिखा होगा not short listed for phase second. तो यहाँ पे हम बात करते हैं कि कितना कट ऑफ गया है कितना नहीं गया है। यहाँ पे मिनिमम क्राइटेरिया जो है ये एक्स ग्रुप के वालों के लिए इंग्लिश के अंदर आठ नंबर कंपलसरी था और इसमें फिजिक्स में सात नंबर और मैथ्स में भी सात नंबर। तो ऐसे टोटल हमारा जो क्राइटेरिया था वो बाईस नंबर का था, जो आप देख सकते हैं। इसमें मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो इधर कट ऑफ भी बाईस गया है, एक्स ग्रुप का कट ऑफ मात्र और मात्र बाईस गया है। और हमारे इस लड़के के जो मार्क्स आए हैं वो आए हैं थर्टी पॉइंट टू फाइव और नॉर्मलाइजेशन होने के बाद में जो मार्क्स आए हैं वो थर्टी थ्री पॉइंट वन ज़ीरो, यानी कि थर्टी थ्री मार्क्स आए हैं। और इसका वाई ग्रुप का नहीं हो पाया है, वाई ग्रुप में इसके नंबर जो थर्टी सेवन कट ऑफ गई है, इसके नंबर थे कम तो नहीं हो पाया है, इसका सात पॉइंट पिचहत्तर नंबर से नहीं हो पाया है। तो बट इसके एक्स ग्रुप में बहुत अच्छे नंबर है, दस नंबर एक्स्ट्रा है तो हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब बारी आती है कि आगे जो है इसका एडमिट कार्ड कब आएगा, फेज सेकंड का कब आएगा, तो वो आएगा आपका, मैं आपको आइडिया एक आइडिया से बता सकता हूँ कि मतलब कितने टाइम में आ जाता है। तो लगभग ये एक महीने के भीतर भीतर ये प्रोसेस सारा हो जाएगा। तो आपका एडमिट कार्ड आएगा वो 10 से 15 दिन के अंदर अंदर आ जाएगा। हो सकता है अभी 2-3 दिन के अंदर ही वो डाल दें, क्योंकि ये ज़्यादा लेट नहीं करेंगे। 2024 के एंड तक आपको, आपको जो है ये जीडी, ये ग्रुप डिस्कशन वाला जीडी और फिजिकल सब कुछ, साइकोलॉजी टेस्ट सब कुछ करवा देंगे, मेरे को ऐसा लगता है, क्योंकि आगे चुनाव है और नेक्स्ट वैकेंसी भी दिसंबर में निकालनी है इनको, तो वो जल्दी ही करेंगे।
आई होप आपका भी किसी का हुआ है तो कमेंट करो और गाइडेंस के लिए मेरे को डायरेक्टली आप कनेक्ट भी कर सकते हो और मेरे को वीडियो के अंदर आप मैसेज ज़रूर करना। Thank you so much.